नमस्कार बहुत सौगत है आपका नौरात्र साल में दो बार बहुत ही जोर सोर से मनाई जाती है एक तो है सारदी नौरात्र और दूसरा चैत्र माह का नौरात्र जो जिस दिन से नए साल का अरंब होता है नौरात्र की आप सभी दर्सकों को धेर सारी सुपकामना है नौरात्र की सब्तमी से कन्या पूजन सुरू हो जाता है और सब्तमी महा अश्टमी महा नौमी के दिन कन्याओं को नो देवी का रूप मान कर पूजा जाता है और कन्याओं के पैरों को धोया जाता है आदा सत्कार से भोजन करया जाता है। ऐसा करने से मातारानी अपने भक्तों को सुख खिरहने का आशिरबाद देती एं और संबिध्धिकावरदान भी देती हैं तो आज हम बात करने वारे हैं कि नवरात्र के दिनों में चोटीคक्न्याओं को आप क्या दें क्योंकि नवरात्र के दिनों में सिर्फ महासप्तिमी महास्टिमी महानोमी ही नहीं बलकि हर दिन की अलग-अलग बिधान है कन्या पूजन के और मातारानी को मनाने का तो आज हम आपके साथ जुड़े हैं बहुत सारी जानकारियों के साथ आए जानते हैं बिस्तार से कैसे आप मातारानी को करें प्रशंड सबसे पहले तो ये जान ले कि कन्या पूजन जो होता है उसके लेकर खास प्रयोग होते हैं और हर दिन हर नौरातर के हर एक दिन की प्रकट होने को लेकर महिसासुर मर्दन तक की अनेक पौरानी कथाएं आज भी आपने सुनी होगी सुना भी जाता है कि क्योंकि महिसासुर को मारने के लिए सभी देवताओं ने अपने अस्त्र सस्त्र उन्हें उपहार में दिये अब मात दुरगा ने सेर की सवारी करना कै से अपनाया यह भी बहुत ही जरूरी है आपके लिए जानना एक पौरानिक कथा के अनुसार मा पारवती ने भगवान भोले नात को पती के रूप में प्राप्त करने के लिए कठोर तपस्या की अब तपस्या इतनी कठीन थी कि उनका रंग ही साउनला हो गया और मा की तपस् करते वें उन्हें साउनली कह दिया इस बात से माता पारवती नाराज हो गई और उन्होंने फिर से कठोर तपस्या सुरू कर दी घने जंगल में तपस्या के वक्त मा पारवती के पास एक सेर आकर बैठ गया वह बहुत भूका था सेर इस इंतजार में बैठ गया कि कब तप तपस्या में कई साल भी इत गया लेकिन सेर वहीं डटा रहा अब मा पारवती की तपस्या से प्रसंद होकर भगवान भोले नात प्रकट होते हैं और उन्हें गोरा रंग बरदान में दिया बरदान मिलने के बाद जब मा पारवती ने अशनान किया उसके बाद उनके सरीर स एक देवी का जनुवा जो बाद में माता गोरी कहलाई अशनान करने के बाद मा पारवती ने देखा कि एक सेर उन्हें लगातार देख रहा है मा को पता चल गया कि सेर उन्हें अपना निवाला बनाने के लिए कई सालों से इंतजार कर रहा है अब यह जानकर माता रानी बह बाहन सेर है इसलिए न Dol mathematician को शिरो वाली भी कहते हैं तो आए जानते हैं माता रानी को पर्षणन करने के लिए कैसे मनाएं और क्या कैसे करने पूजन करें सबसे पहली बात करनीया को जिल पूजन करें इसके लिए 9 दिनोह में अलग-अलग देवी के रूपों की पूजा होती है कन्या पूजन जब भी आप करें तो एक दिन पहले ही उन्हें निमंतरन दिया जाता है लेकिन एक और बात का ध्यान रखेगा कि कन्याओं की जो उम्र है दो वर्स से उपर होनी चाहिए उससे छोटी कन्या नहीं लेनी है और दस वर्स तक की कन्या होनी चाहिए अभी के जवाने में नो वर्स ही है हलांकि कन्याओं की संख्या 9 से कम होनी चाहिए और एक बालक भी होना चाहिए जिसे हनमान जी का रूप माना जाता है जिस प्रकार मा की पूजा भेरब के बिना पूर नहीं होती उसी तरह कन्या पूजन के समें एक वालक को भी भोजन कराना बहुत जरूरी है अब नौ से ज़्यादा अगर कन्या भोजन पर आ जाए तो कोई बात नहीं है तो नवराथर में सभी तिठिओं को एक एक और अस्टमी याये नवहीं तिठी को 9 कन्याओं की पूजन होती है तक एक एक कन्या का पूजन करें अब जैसे दो वर्स की कन्या है न तो उसको कुमारी पूजन से दुख और दरिता का नास होता है यानि दो वर्स तक की अगर आप कन्या का पूजन करते हैं तो जीवन के तमाम तकली परिसानिया समाप्त हो जाती है अगर तीन वर्स की कन्या का पूजन करते हैं जिसको हम तरिमूर्थी कन्या के नाम से जानते हैं धन धाने की बिर्धी होती है परिवार में सुक्सम्रिद्धी आती है अगर आप चार वर्स की कन्या का पूजन करते हैं जिसको हम कल्यानी कहते हैं तो चार वर्स की कन्या का पूजन करते हैं तो काली का रूप कहा गया है काली का रूप से बिद्या विजय राजयोग की प्राप्ति होती है साथ वर्स की कन्या का पूजन चंडिका का है और चंडिका रूप का पूजन करने से एस्वरी की प्राप्ति होती है आठ वर्स की कन्या सांभवी कहलाती है और सबसे पहले पूर्णारी आज हम बात कर रहे हैं कि करन्याओं कर दे कर आप उनको मना है तो सबसे पहले तो कैसे करेंगे कन्या पूजन देखे एक दिन पहले ही उनको आपको निमंतरन देना है और मुख्य कन्या पूजन के दिन आप कन्याओं को कही सभी पकड़ के लिया ऐसा नहीं है पहले ही निमंतरन दे दीजे मेरे घराना है आप सभी को और निमंतरन जब दी कुछ गिप्ट लेके या फल लेके आप चाहे तो उनके लिए चौकलेट लेकर जाएं और उनको समान के साथ निमंत्रन दे कर आएं ग्रीफ प्रबेश जैसे कि कन्याओं जब आपके घर में आएंगी तब उन पर पुस्प वर्सा करें और भगवान जो भगवती हैं उनके न पैर को दोये पहले पैरों को दूध से भरेवे थाल में लिए रखना उसमें पानी मिलाके रख के अलका दूँड डाले उनका पैर रखें फिर अपने हातों से पानी के से उनके पैर को दोये और चरण चूकर आसिरवाद लीजिए याद रखीएगा जब आसिरवाद लें तो उनका हाथ अपने सर पे रखें, क्योंकि वो मा के रूप हैं। फिर उन्हें आलका पहनाईए, माथे पर अक्छत पुस्प कुंकुम लगाईए, और मा भगवती का ध्यान करके देवी रूपी कर्ण्याओं को इच्छा अनुसार भोजन करवाएं, और कर्ण्याओं को आप भोजन करने के बाद सामर्थ के अनुसार दक्छिना उपहार देना है, लेकिन उपहार क्या देंगे कि घर में बरकत होती रहे और परेसानियां घर से कोसो दूर हो जाए। तो मा भगवती मा दूरगा को परसंद करने के लिए आपने तमाम नियम से काम किये, उनको भोजन में हलवा पूरी जरूर खिलाईएगा और इसके बाद आप जब उनका आसिरबाद लेने, फिर कर्ण्याओं को आप जब चरंच हुईएगा तो उनके हाथों को अपने सर प अगर नहीं है तो किसी भी कर्ण्याओं को अपने हाथों से नारियल दें, घर में सुख सम्रिदी आएगी परिसानियों का नास होगा, अगर कर्ण्याओं पूजन में आप कर्ण्याओं को केला देते हैं फल के रूप में तो जीवन के हर कष्ट दूर हो जाते हैं, कैसी भी पिडाएं परिसान नहीं करती, संतान सुक, धन सुक, सब कुछ प्राप्त होता है, वैसे उनकी मन पसंद आप वाटर बोतल, टिफिन बॉक्स, ड्रॉइंग के लिए आप सामान, उनके पसंद दीदा गिप्ट सुने दे सकते हैं, उनके खिलोने दे सकते हैं, चुन्दरी ज यह सबी चीजें उन्हें गिप्ट में आप दे सकते हैं, और एक बरतन दे सकते हैं, जिसमें वो बार बार खाना खाएंगी, तो यकिन आपके जीवन के कस्ट कम होंगे, आप छोटी कर्नियाओं को दक्षिना के रूप में फल भी दे सकते हैं, एपल बेगेरा कुछ भी दे दे और फिर आपके जीवन की समस्त मनों कामना पूर्ण होगी, फिला हम आपसे भी दा लेते हैं, जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सकाइब करें, अपनों से सेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरू लिके हैं, धन्यवाद